गिफ्ट्स अनबॉक्सिंग, मम्मी की Retirement गिफ्ट्स, गिफ्ट्स अनबॉक्सिंग, और वो भी Retirement के गिफ्ट्स, ये कैसे? मतलब मम्मी जी ने कुछ बोला नहीं, जो भी Retirement पे गिफ्ट्स दे रहा था उनको एक्सेप्ट कर लिया। और तो और छोड़ो, जो बग्गी यानी कि आंचल के घर से जो मायके वालों ने इतने भर भर के भर भर के, अभी तो कुछ दिन पहले गए थे भाई लोहड़ी के गिफ्ट्स, भूल गए क्या? नहीं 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 नहीं, वो लोहड़ी के थे, ये Retirement पार्टी के भर भर के, एक भाई के हाथ में डब्बा था, एक पापा जी के हाथ में डब्बा था, हाँ, तो टोटल मिला के आज उन्हीं गिफ्ट्स की की गई है अनबॉक्सिंग। अरे भाई <laughs> जो सोचने वाले हैं सोच ही लीजिए, समझ ही लीजिए, ये गिफ्ट्स नहीं भैया, दहेज का सामान था जो रह गया था पहले। अरे भाई Bagga की शादी में सोफा ऊपर पड़ा है, बेड आ गया, सब सामान आ ही रहा था है ना, ड-, उसका दहेज का। तो ये जो छोटा मोटा बच गया था वो सोचा चलो Retirement पे दहेज वहां तक घर तक पहुंचा दिया जाए। So friends, welcome to my channel, it's me Swati. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग एकदम मजे में थे। भाई मेरे कुछ सब्सक्राइबर्स कह रहे थे इन पे आप रिएक्शन नहीं दे रहे हैं, तो हमने थोड़ी वीडियोस देखी, हमने कहा चलो भैया रिएक्शन वीडियोस इन पे बनाते हैं, है ना। रेगुलर होंगे या नहीं होंगे ये नहीं पता, क्योंकि मेरे को भी इनके वीडियोस देखने में इंटरेस्ट कोई नहीं होता। लेकिन भैया जब हमने देखा ये तो ओपनली गिफ्ट्स गिफ्ट्स लिए जा रहे हैं इन्हीं के घर में, आपको याद होगा कुछ टाइम पहले, और ये चीज सिर्फ रिएक्शन वाले नहीं बोल रहे हैं, ये चीजें इनके ही खुद के सब्सक्राइबर बोल रहे हैं, जिन्होंने अपनी खुली आंख, आज देखिए जो नॉर्मल लोग हैं ना वो आंख खोल के देखते हैं, अब इनके टरू वाले हैं, टरू वालों का तो कुछ समझ नहीं आता, खोपड़ी यहाँ पे अकल है नहीं, कुछ भी बस मतलब अंधभक्ति करनी है तो करनी है, देख के भी उन चीजों को अनदेखा कर देना है। हाँ, जो फैक्ट्स दिखा रहे हैं, जो चीजें देख रहे हैं रेगुलर वीडियोस में, उन सब चीजों को भी देख के अनदेखा कर देना। नहीं, हमारी जिज्जी ऐसी नहीं है, हमारी जिज्जी तो दी बेस्टम बेस्ट है। तो चलिए फ्रेंड्स बात कर लेते हैं आज के जो Bagga मामा यानी कि जो इंडियन यूट्यूबर दीपक, हाँ, उनका वीडियो आया है, उसमें मैंने देखा मम्मी जी को बिठाया गया था, सारे गिफ्ट दिखाए गए थे। अब लेकिन कुछ सब्सक्राइबर्स ने यहाँ पे कहना है, भाई हम नहीं कह रहे हैं, हम आपको सब्सक्राइबर्स के कमेंट्स पढ़ाएंगे, ठीक है। अब ऐसे देखो कुछ लोग अब ये भी बोल देते हैं, कुछ लोग हैं ऐसे जो रोज अपने वीडियोस बनाने आ जाते हैं, वो बात और है, उनके पास कोई भी प्रूफ नहीं होता उनकी बातों का, सब कुछ सिर्फ और सिर्फ बक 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 करके हमको अपना तेरह मिनट का वीडियो बनाना है, मतलब बुद्धि तो है नहीं। खैर बात कर देते हैं, इनके वीडियोस के नीचे कमेंट्स आए हैं जिसमें लिख रहे हैं कि प्रीति को तो कोई गिफ्ट नहीं दिए थे, at that time you made a big fuss on रीति रिवाज and now you are very on receiving gifts. Aanchal के घर से ये सब आया, सारे घर के लिए तो कितने खुश हो गए। जब प्रीति के बेबी के बाद प्रीति के बेबी के बाद जो हर पेरेंट्स खुशी खुशी देते हैं, तब प्रियंका, अरे प्रियंका मतलब बिग बॉस जिज्जी, बड़ी चाय की दीवानी हम्म जिनकी एज चेंज होती रहती है दोस्तों, वो कभी भी, कभी इकतीस की, कभी थर्टी थ्री की हाँ रियल एज नहीं बताएँगी, रियल एज उनकी है थर्टी एट, लेकिन वो कभी ना बताएँगी। ठीक है, चलिए एज की बात छोड़ते हैं हम तो यहाँ पे जो ये लोग इतना पागल बनाते हैं ना अपने सब्सक्राइबर्स को, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, और इनकी पागलपंती की वजह से एक लड़का सफर कर रहा है। हाँ जी, ankushagnihotri, उनकी भी बात करेंगे। जब प्रीति के बेबी के बाद जो हर पेरेंट्स खुशी खुशी देते हैं, तब प्रियंका ने कितना तमाशा यूट्यूब पे बनाया था और ससुराल वालों की कितनी बेइज्जती की थी। कभी भी उनको एक बार नहीं बुलाया घर पे और अच्छा बर्ताव नहीं किया। अब आंचल का दहेज आया तो कितने खुश हो गए, आंचल बहुत अच्छी है। Aanchal parents always give a lot of gifts and very nice gifts. देखिए, एक लड़की के माता पिता लड़की को गिफ्ट्स देते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, हम लोग मान सकते हैं आंटी अंकल आए उन्होंने गिफ्ट्स दिए, लेकिन यहाँ पे हम उसकी गलती तो नहीं बताएँगे, मतलब आंचल की गलती नहीं बताएँगे। आंचल ने तो भैया अपना फर्ज निभाया। जो लोग बॉन्डिंग कह रहे हैं सास बहू की बॉन्डिंग, तो देखिए बॉन्डिंग होती है दोनों तरफ से निभाना। हमने वहां पे छुटकन्नी जिज्जी को देखा था अपने ससुराल में, हाँ कितनी अच्छी बॉन्डिंग बनाती थी, मतलब हमने सबने देखा है कितना काम करती थी और कितनी बॉन्डिंग बनाती थी। हाँ, सासू माँ आती थी तो गेट ऐसे बंद कर दिया जाता था, जब बच्चा हो गया तो उसके बाद की मैं इंसिडेंट्स बता रही हूँ, ठीक है। और काम खैर कितना करती थी वो भी हमने ही देखा है, सारा काम सासू माँ करती थी, वो सिर्फ खाने बैठ जाती थी और वीडियो कैमरा ऑन करके वीडियो बनाया जाता था, ठीक है। मैगी चिल्ले के अलावा कभी आपने काम करते हुए उनको देखा नहीं होगा। खैर यहाँ पे ये बंदी एफर्ट्स तो कर रही है अपनी तरफ से, चाहे सबका ख्याल रखना हो, है ना, खाना बनाना भी हो और सबका ध्यान। अभी मैंने देखा था इनकी कुछ रील्स देखी थी, इसमें बुआ जी का हाथ पकड़ के उनको ऊपर ले जा रही थी। भाई एक नई नवेली दुल्हन से और क्या एक्सपेक्ट करोगे, वो इतना सब कुछ कर रही है, भैया जान लोगे क्या बच्चे की? तो अपनी तरफ से वो हर चीज ट्राई कर रही है। लेकिन छुटकन्नी ने एडजस्टमेंट ना जी ना, हम तो बिजनेस हैं, हमने तुम्हें बिजनेस दिया है, हम बिजनेस बन के इस घर पे आए हैं, वो हमने सबने देखा ही था। तो लोगों का बिल्कुल सही कहना है, जब सिद्धार्थ हो गया था, खैर अभी तो मेरे ख्याल से दो साल कुछ का बच्चा हो गया है, अगर आपको याद हो थोड़े टाइम पहले जाइए, बहुत रोना राना किया था किसने, वो भी नॉर्मल नहीं, सोशल मीडिया पे आके इन्हीं के घर में जो इनकी बड़ी बेटी है, यानी कि चाय की दीवानी, हाँ जो चाय का नशा करती है, उसने बोला था कि कुछ बच्चे के, कुछ रिश्तेदारों के कुछ कपड़े, है ना, जो कि बहुत ज़रूरी होते हैं, ठीक है, कुछ चीज़ें, उसको भी इन लोगों ने कि मेरे भाई को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, ओ my God कितना सारा मेहनत करके उसको कमाना पड़ेगा, पैसा जोड़ना पड़ेगा और वो कपड़े लाने पड़ेंगे, यूट्यूब पे आके बोला था। खैर इन चीज़ों को क्या, इन चीज़ों का इफेक्ट होगा अपनी बहन के रिश्ते में, ससुराल वाले क्या बोलेंगे, इस चीज़ का बिल्कुल बिना सोचे समझे। जबकि अगर एक लड़की की बड़ी बहन होती है वो सौ बार सोचती है सब चीज़ें करने में, ठीक है, लेकिन नहीं, हम बिजनेस हैं भाई, बिजनेस बिजनेस दिया है, तो ये सब चीज़ें थी। बाकी लोग यही कह रहे हैं। खैर गिफ्ट स्टार्ट हुए, ठीक है? पूरा जो स्टील के जो बर्तनों का सेट वो दिखाया गया, ब्लैंकेट भिजवाई गई है। ये मेरी फेवरेट ब्लैंकेट, एक ब्लैंकेट दादी ने गिफ्ट करी है, दादी जी ने भी गिफ्ट करे। उस दौरान छुटकन्नी जी भी थी रूम में, खैर, लेकिन जब वो दिखा रही थी, ये मेरे मायके से गिफ्ट है, ये सारे के सारे मेरे गिफ्ट है। उधर मम्मी जी को बिठाया गया था, मम्मी जी भी अपने Retirement के कुछ कुछ गिफ्ट्स दिखा रही थी, है ना। एक अवन मिला है माइक्रोवेव, वो दिखा रही थी, और साथ साथ जो सेट्स वगैरह सब कुछ दिखा रही थी, ठीक है। एक पेंटिंग दी है मामी जी ने, वो भी। तो मेरे गिफ्ट सारे इसके, लेकिन इसके सारे गिफ्ट्स मेरे नहीं। तो वहीं जो आंचल है उसने भी बोल दिया कि मेरे मायके से जो गिफ्ट्स आए हैं वो ज्यादा आए हैं, है ना। खैर वहां पे आंटी जी को बुरा लगा कि भाई हमारी बहुरानी ने ऐसे क्यों नहीं बोला, भाई उसके गिफ्ट्स आए हैं, बिल्कुल उसको तो बिल्कुल आ, यहाँ पे तो मुझको लगता है जितना वो एडजस्ट कर रही है उतना आपकी बेटी ने तो अपने ससुराल में एक दिन भी एडजस्ट नहीं किया है ना। जिस हिसाब से ये तो बहुत कुछ कर रही है एडजस्टमेंट सही मायने में, ऐसे ही करना चाहिए भाई, जब ससुराल जाते हैं थोड़ी सुननी पड़ती है, एडजस्ट करना पड़ता है। तो आंचल के तो पूरे अभी तक हम लोग एफर्ट्स की दाद देंगे। Yes, she is doing, she is putting, she has put, she has given so much efforts. तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं, फिर गिफ्ट्स वगैरह दिखा रही थी, छुटकन्नी भी बीच में आई। हाँ, तो जब मम्मी ये कह रही थी कि मेरे गिफ्ट तो सारे इसके, लेकिन इसके सारे गिफ्ट्स मेरे नहीं, तो उतनी देर में छुटकन्नी ने भी आके एक बात मारी दी, हाँ मतलब तुम्हारे मन में ये नहीं है, है ना कि मम्मी मतलब अरे जिज्जी तुम बीच में क्यों आ रही हो, अब तुम इन फिर इनके बीच में बोलोगी फिर लोग तुम्हें बोलेंगे, है ना, तुम्हें बोलने की जरूरत नहीं थी यहाँ पे, तुम ननद भौजाई ननद हो यहाँ पे, है ना। तो तुम्हारी बॉन्डिंग भी जितनी तुम दिखाने की कोशिश करती हो ननद भाभी की बॉन्डिंग, देखिए यहाँ पे जो भाभी है ना उसको फुल पॉइंट्स मिलेंगे, वो अपनी तरफ से ट्राई करती है, तुम्हें कभी फ्रूट्स काट के देती है, कभी तुम दोनों नंदों को भैया चाय कॉफी तक पिलाई जाती है। तो सोच लो ये सब चीजें तुमने कितनी मतलब वहां पे कोशिश करनी थी। तुम्हारे साथ तो तुम्हारी छोटी, हाँ जी कंचन छोटी ननद थी, तुम तो उल्टा उसके हाथों से ही भाई वही तुम्हें बना बना के खिलाती थी, हमने कितने बार देखा था। तो चलिए ये बात तो हो गई, बाकी गिफ्ट्स गिफ्ट्स कुछ नहीं, वो सिर्फ दहेज है जो खुद थोड़ा बहुत सामान डोरी का रह गया तो वो अब आया है, है ना। तो वही सब कुछ दिखाया जा रहा था और एक बार भी इतनी सी भी शर्म नहीं आई, ना इनकी मम्मी को आई, ना इन ना Bagga मामा को आई। कह रहा था कि हमें बहुत टाइम बाद कुछ गिफ्ट्स मिलने अब हमें शुरू हुए हैं। अरे मतलब इनके हिसाब से तो बड़कन्नी जिज्जी ये बोलती थी कि हम ना गिफ्ट्स देते हैं ना लेते हैं, अब एकदम से हालात जज्बात सब बदल गए, अब तुम लोग दहेज लेना ही जान रहे हो, देना तो कभी आता नहीं, देने के नाम पे तो यूट्यूब पे हमसे दहेज मांगा जा रहा है, हम पे अत्याचार हो रहा है, देखो ये सब, हाँ ये सब ड्रामा इन लोगों ने स्टार्ट किया था। खैर आज के टाइम पे यहाँ पे आप सब देख ही रहे हैं। अभी तो लोहड़ी के गिफ्ट्स तो अभी दिखाने बाकी हैं, लोहड़ी में वो अगले एपिसोड में आप लोग को दिखाए जाएंगे। अच्छा मैं बात कर लेती हूँ अभी, क्योंकि पता नहीं मैं इन लोगों पे रेगुलर वीडियोस नहीं बनाती हूँ, लेकिन मैंने अभी जो छुटकन्नी जिज्जी है उनका एक वीडियो देखा जिसमें टाइटल कुछ इस प्रकार से था और एक इंस्टाग्राम रील भी आई है, उसकी भी मैं बात करूँगी, है ना। पहला दिन हमारा ऊपर घर में मम्मी बोली तू अपना घर खुश रह। अच्छा, एक इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम पे एक रील आई है, मैं उसकी अगर मैं बात करूँ तो उस उस रील पे छुटकन्नी जीजी, देखिए हमें तो ब्लॉक किया हुआ है भैया, हम <laughs> हमको पता चला, हमने बाद में कहीं मैंने देखी तो कि तू एक बार और सोच ले, मतलब जीजी तुम पागल हो गई और टरू वाले तो भैया अपना सिर पीट लेंगे, सिर पीट रहे होंगे जब से तुम्हारी रील देखी होगी। तुम पे वायलेंस किया गया, हाँ तुम्हारे केस चल रहे हैं और तुम इस तरह की रील लगा रही हो भैया। सोचो ये हुआ क्या है इनको, एकदम से इस तरह की रील लगाना। हाँ, और ऊपर घर में आ, मम्मी ऊपर आई हैं, जो सारे बर्तन वगैरह हैं वो सेट किया जा रहा है, किचन आज तो मैं सेट करके रहूंगी कुछ भी हो जाए। और बहुत अब मुझे समझदारी से ज़िंदगी करनी है। कर्टन वगैरह पहले मैंने सोचे थे मैं ले लूँ, लेकिन नहीं, मैंने फ्रिज ले लिया है, फ्रिज को ऑन कर दिया है, फ्रिज में आज दूध वगैरह रख दिया, फ्रूट्स वगैरह रख दिया नीचे, है ना। मम्मी को बुला के ऊपर थोड़ा मम्मी इमोशनल भी हुई थी, है ना। तो ये सब चीज़ें मम्मी के सामने जो ये बोल रही थी कि अब थोड़ा समझदारी से, अब समझदार होना है और लाइफ में खुश रहना है। और मम्मी भी कल कह रही थी तू यहाँ रहे या वहाँ रहे, बस तू खुश रह। तो भाई आने वाले टाइम पे क्या Jijji is going back to her ससुराल? हाँ खैर ये तो हमें थोड़े इनकी एपिसोड्स देखने को मिलेंगे तभी पता चलेगा कि क्या होता है एक्चुअली में। हाँ, कहाँ जाने वाली है, क्या इनकी लाइफ में चेंजेस आने वाले हैं, क्या वहाँ जाके फिर से बसने वाली हैं अपने ससुराल। और जिस तरह से कह रही थी अब समझदारी से काम लूंगी, ये तो हमें वक्त ही बताएगा। ऊपर मम्मी जी को बुलाया गया था और मम्मी जी को बार बार बोला जा रहा था आपका ही घर है ऊपर, आप ही रहो, आज आप किसके साथ, आप नीचे सोओगी ऊपर सोओगी, कहाँ सोओगी, इधर ऊपर तीन चार आदमी, मुझे समझ नहीं आया, तीन दो, हम दो रहेंगे, मतलब इनका बच्चा और ये है और आप आ जाओगी तीन। और सामान भी अपना सारा मैं ऊपर ले आई हूँ, अपना सारा जो मिक्स दाल बनाई थी वो भी मैं ऊपर ले आई हूँ, और आज सोएंगे भी हम ऊपर से। मतलब फाइनली अब खाना वाना बनना, चाय भी मम्मी ने बनाई तो स्टार्ट कर दिया है। कुछ सामान नीचे जा रही थी कि मेरे को ये सामान कपड़ा लेकर आना है, स्कॉच ब्राइट जो क्लीन करने वाला वो रह गया मेरा, थोड़े से आलू प्याज टमाटर नीचे से लेकर आई है। मतलब गृहस्थी स्टार्ट ऊपर काम करना स्टार्ट कर दिया है इन्होंने आज, इन्होंने ये दिखाया था बेसिकली आज। लेकिन ये जो रील आई है ना भाई साहब, तू एक बार और सोच ले। उधर अंकुश, अंकुश की बात करें तो भाई उसका वीडियो बनाने का मन नहीं कर रहा है, थोड़े डिप्रेस्ड डिप्रेस्ड दिखे हैं, परेशान दिखे हैं, इनकी लाइफ में क्या चीजें चल रही हैं, थोड़ी तबीयत भी खराब थी। और खैर कोर्ट हियरिंग भी थी कल का, इन्होंने बताया है वीडियो में। हम तो उनको कहते हैं कि बिल्कुल स्ट्रांग रहो, ठीक है, आपको बहुत स्ट्रांग रहने की जरूरत है और बहुत सारे व्यूअर्स हैं जो आपको सपोर्ट कर रहे हैं। बाकी देखिए कोर्ट में, और अगर एक शांति की जिंदगी चाहिए होती है ना तो आपको बिल्कुल अपने हिसाब से, अपने दिमाग से फैसला लीजिए, है ना? और बाकी कोर्ट तो देखा, जितनी आपकी औकात है, आपके हिसाब से देखा जाएगा कि आप कितना पैसा उसको दे सकते हो। तो मेंटल पीस है ना, उससे इंपॉर्टेंट कुछ नहीं होता। तो जो आपको लेना है फैसला, आप जल्दी ही लीजिए। वहाँ पे छुटकन्नी आपको बोल रही है तो एक बार और सोच ले। तो भाई देखिए, आप लोगों को क्या लगता है, क्या होगा? क्या ये लोग मिलने वाले हैं? क्या छुटकन्नी जी जाने वाली है ससुराल? क्या दोनों साथ में दिखेंगे? तो ये हमें आने वाला वक्त ही बताएगा। बाकी डाउरी मतलब हम सिर्फ लेना चाहते हैं, बस लेते रहेंगे लेते रहेंगे। देने की बारी जब भी आएगी यूट्यूब पे वीडियो आ जाएगा कि हमें करे जा रहा है परेशान, है ना? और हमारे भाई को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। भैया आंचल के पापा, मम्मी, भाई कितनी मेहनत कर रहे होंगे, सोचिए। मतलब बार बार दहेज, मतलब कभी कपड़ों के रूप में आ रहा है, कभी गिफ्ट के रूप में आ रहा है, हैं? अभी तो भाई लोहड़ी के गिफ्ट, एक और वीडियो आएगा, जल्दी आएगा, है ना? चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं जल्दी ही। और I hope आपको मेरा आज का रिएक्शन वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं जल्दी ही, बाय बाय।